Hello friends, Lattu Arya fashion designer में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही ब्यूटीफुल सा स्लीव डिज़ाइन लेकर के आई हूँ। तो उसके लिए देखिए मैंने बाजू अपनी कट कर ली है। ये quarter इंच की जो लेंथ स्लीव आती है, मतलब सेवनटीन इंच मैंने इनकी लेंथ रखी है स्लीव की। और साथ में मैंने देखिए बुकरूम यहाँ पर दो पीसीस कट किए हुए हैं। बुकरूम की जो चौड़ाई है वो मैंने दो इंच रखी है और इसकी जो लंबाई है वो आपको अपनी मोहरी के हिसाब से रखनी है। जितनी भी आपकी बाजू की मोहरी होगी उसी के हिसाब से आपको ये रखनी है, उतनी ही आपको इसकी लेंथ भी लेनी है। तो अब देखिए हम इसको सेंटर से इस तरह से फोल्ड कर लेंगे और अब यहाँ से ऊपर मैं डेढ़ इंच पे एक मार्क करूँगी। डेढ़ इंच पे हमने एक मार्क करना है जो ऑन फोल्ड वाली साइड है हमारी। और यहाँ से दूसरी तरफ को लंबाई वाली तरफ को हमने पौना इंच पे मार्क करना है, मतलब जीरो पॉइंट सेवन फाइव पे। अब इनको हमने यूँ तिरछा ऊपर मिला लेना है, जैसे हमारा ट्रायंगल बनता है उसी तरह से हम इसको भी मिला लेंगे। अब जैसे हमने शेप दी है उसी के अकॉर्डिंग हम इसको कट कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर ये कट कर लिया। अब कुछ इस तरह से देखिए हमारी ये दोनों पट्टियाँ आएंगी। ये दो बाजू के लिए मैं यहाँ पर बना रही हूँ, दोनों अलग-अलग। अब हमने अलग कलर की देखिए दो पट्टियाँ काटनी है फैब्रिक की, और उनकी देखिए हमें ये आधा इंच ज़्यादा रखनी है। ऑन फोल्ड पे है देखिए दोनों ये, तो हमें ये आधा इंच ज़्यादा रखनी है। ऊपर से हमें देखिए बराबर रखना है जिस तरह से जहाँ से हमने कट लगाया है, और नीचे की तरफ से हमारी आधा इंच ये ज़्यादा होनी चाहिए मार्जिन के लिए। और ऊपर से हम इसमें सिलाई लगाएंगे, जैसे हमने शेप दी है उसी के अकॉर्डिंग हम सिलाई लगाएंगे। और ये हम बुकरूम को दबाते हुए सिलाई लगाएंगे, बुकरूम के ऊपर हम सिलाई लगाएंगे। ये ऊपर वाली तरफ से हमारा फैब्रिक बिल्कुल बराबर होना चाहिए। ये देखिए इस तरह से, अगर आपका फैब्रिक बढ़ भी रहा है तब भी कुछ नहीं है, आप बढ़ा के भी रख सकते हो इसको, बट फैब्रिक आपका वेस्ट ना हो इसीलिए मैंने ऊपर की तरफ को मार्जिन नहीं रखा है, सिर्फ मार्जिन मैंने नीचे की तरफ को ही रखा है। जब भी आप ये पट्टी काटोगे देखिए तो ऑन फोल्ड पे हमारी ये पट्टी है, पट्टी है और हमने इसकी जो आधा इंच हमने ज़्यादा इसकी चौड़ाई रखी है। जितनी हमारी पट्टी की जो चौड़ाई है उससे ज़्यादा आपको इसकी रखनी है। मतलब अगर दो इंच रखी है तो आप इसकी जो पाँच इंच काटिएगा, सिंगल पे अपनी पाँच इंच काटना है और ऐसे आपने ढाई इंच काटना है। ये देखिए इस तरह से हमने अब सेंटर से हमने इसको कट कर लेना है। फैब्रिक पे हम कट कर लेंगे, बीच सेंटर में हम छोटा सा नॉच लगाएंगे ताकि हमें पलटने में दिक्कत ना हो। अब देखिए दूसरे को भी हम इसी तरह से कट कर लेंगे। साइड में जो मेरा बड़ा हुआ कपड़ा था उसको मैंने कट कर लिया। अब इसको मैं राइट साइड की तरफ को टर्न कर रही हूँ। नोक भी हमने बाहर इसकी निकालनी है। ये देखिए इस तरह से, और इसको अच्छे से हम प्रेस कर लेंगे दोनों को।
देखिए इस तरह से फिर आएगा। तो अभी मैं प्रेस करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए प्रेस मैंने कर ली है। अब हम बाजू के ऊपर अटैच करेंगे। तो अब हम अपनी बाजू लेंगे। देखिए ये देखिए इस तरह से बाजू में जो हम आप जमा करते हो उसके लेंथ में आपको जमा नहीं करना है, सिर्फ हाफ इंच आपको एक्स्ट्रा रखना है। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसको सेंटर, जो हमारा कट है वो बिल्कुल सेंटर पे आना चाहिए, बाजू के सेंटर पे। तो इसको आपने पहले ही सेंटर पे रख लेना है। और इसको देखिए राइट साइड की तरफ, ये ऊपर की तरफ हमारी राइट साइड है, तो इसको हमने इस तरह से स्टिच फिर करना है। ये बिल्कुल सेंटर पे आपका रखना है आपको, जो नो का हमारा ट्रायंगल वाला डिज़ाइन है वो बिल्कुल सेंटर पे आना चाहिए। इस तरह से हमने रखना है। तो अब हम इसको ज्वाइन कर लेंगे। देखिए कटा हमारा आपका ऊपर की तरफ को रहेगा और ये बिल्कुल सेंटर पर आपका आना चाहिए, इस बात का आपने ध्यान रखना है। अब हम आगे तक बिल्कुल बुकरम के बराबर हम सिलाई लगाएंगे। जो हमने आधा इंच एक्स्ट्रा रखा था देखिए वो हमारा मार्जिन में आ जाएगा और बुकरम के बराबर आपको सिलाई लगानी है। ये बुकरम हल्की सी बुकरम के ऊपर दबाते हुए आपने सिलाई लगा लेनी है। तो आप देखिए थोड़ी सी मैं पाइपिंग यहाँ पर निकाल रही हूँ उसी कपड़े की, एक्स्ट्रा कपड़ा आपको लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी को आपको थोड़ा सा बाहर की तरफ को निकालते हुए मैंने बुकरम को अगर आप दबा दोगे ना, थोड़ा सा बुकरम के ऊपर सिलाई लगाओगे तो आपकी पाइपिंग बहुत ही अच्छी निकलेगी। अब ऊपर की तरफ से भी हम सिलाई लगा लेंगे। नीचे की तरफ से देखिए आपको पाइपिंग दिख रही होगी। अब जैसी हमारी शेप है वैसे ही हमने इसको सिलाई लगा लेनी है। ये देखिए राइट साइड की तरफ को हमने टर्न किया था। ये देखिए इस तरह से हम पूरी सिलाई लगा लेंगे अपनी शेप के अकॉर्डिंग। बिल्कुल ये टॉप स्टिच हमने देना है तो बिल्कुल बराबर आपको रखना है ये स्टिच। और ये डिज़ाइन आप अपने ट्राउज़र पर भी बना सकते हो, सलवार की मोरी पर भी बना सकते हो, या आप पैंट प्लाजो के ऊपर भी इस डिज़ाइन को बना सकते हो। तो इस तरह से देखिए हमने यहाँ पर अपने दोनों बाजू मैंने यहाँ पर प्रिपेयर कर लिए हैं। अब अब हम इनमें दोनों तरफ जहाँ हमारे कॉर्नर बन रहे हैं वहाँ पर हम बटन लगाएंगे, बटन के साथ इसको डेकोरेट करेंगे इस तरह से। सो आई होप आपको मेरा ये डिज़ाइन पसंद आया होगा। कैसा लगा प्लीज़ ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।